के kannauj स्थित पैतृक आवास से अब तक 103 करोड़ की नकदी मिलने की बात कही जा रही है। ये नकदी आवास के अंदर बोरों में भरी हुई रखी है। हालाँकि इस बोरे में आ, अगर बात की जाए तो ये जो रकम की कीमत बताई जा रही है वो लगभग 103 करोड़ के आसपास बताई जा रही है। हालाँकि इस बारे में टीम की ओर से कोई अधिकृत जानकारी नहीं दी गई है। जीएसटी इंटेलिजेंस की टीम शुक्रवार शाम करीब चार बजे से कारोबारी piyush jain के kannauj शहर के मोहल्ला चिपट्टी स्थित पैतृक आवास में घुसी थी और तभी से छापेमार कार्रवाई अलग अलग ठिकानों पर चल रही है। ये दो तस्वीरें इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं। पहली तस्वीर ये बोरे की हम आपको दिखा रहे हैं। आप इन बोरों में देखिए, ये आठ से नौ बोरे यहाँ पर मिले हैं और अभी कार्रवाई चल रही है। 250 किलो चांदी, 25 किलो सोने की सिल्लियाँ यहाँ से मिली हैं। एक्सक्लूसिव तस्वीर इस वक्त आप देख रहे हैं अपनी टीवी स्क्रीन पर। Zee उत्तरप्रदेश-उत्तराखंड आपको ये तमाम तस्वीरें इस छापेमार कार्रवाई को लेकर दिखा रहा है। ये जो तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, इत्र कारोबारी के काले साम्राज्य का ये पाताल लोक है जिसकी तस्वीर इस वक्त हम आपको ये दिखा रहे हैं। आप देखिए ये तहखाना जहाँ से बड़ी मात्रा में कैश की अभी हालाँकि पुख्ता तौर पर जानकारी तो सामने नहीं आई है, लेकिन अभी शुरुआती खबर ये है कि यहाँ से बताया ये जा रहा है कि बड़ी मात्रा में सोना और चांदी यहाँ से बरामद हुआ है। ये तस्वीरें इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं। सिल्लियाँ यहाँ से मिली हैं, आठ से नौ बोरे नोटों से भरे हुए यहाँ पर मिले हैं। ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें इस काले साम्राज्य के पाताल लोक की ये तस्वीर इत्र कारोबारी की हम आपको दिखा रहे हैं। ये दो तस्वीरें इस वक्त आठ से नौ बोरे जो यहाँ से मिले हैं वो तस्वीर भी आपको दिखा रहे हैं। प्रभम हमारे सहयोगी इस वक्त ज्यादा जानकारी के लिए इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं। प्रभम, अभी क्या अपडेट है वहाँ से, क्योंकि तस्वीरें लगातार सामने आ रही हैं। आठ से नौ बोरे बताए जा रहे हैं, नोटों से भरे हुए मिले हैं, 250 किलो चांदी बताई जा रही है, 25 किलो सोने की सिल्लियाँ बताई जा रही है।
देखिए, इसमें हम आपको बता दें कि हम लोग kannauj में piyush jain का जो काला साम्राज्य है उसके बिल्कुल बीचों बीच में खड़े हैं। बीचों बीच इसलिए क्योंकि ये जो दीवार देख रहे हैं ये भी piyush jain का घर है और यह भी piyush jain का ही घर है।
हम्म।
वहीं आपको बता दें कि ये जो घर है यहाँ पर एक तहखाना पाया गया है और उस तहखाने में सोने और चांदी की बड़ी मात्रा में रिकवरी हुई है।
हाँ।
जो dggi की टीम है लगातार तीन दिन से छापेमारी कर रही है और आज उसको काफी बड़ी सफलता हासिल हुई है।
हम्म।
बता दें कि dggi की जो टीम है उसको सात और बोरे मिले हैं जिसमें रकम भरी हुई है। यह रकम की कीमत करीब एक सौ तीन करोड़ बताई जा रही है। वहीं आपको एक और तस्वीर दिखाना चाहेंगे, piyush jain का यह घर है, बीच में यह छोटी सी गैलरी जाती है, यह गेट है। dggi की टीम कल इससे अंदर प्रवेश भी करी थी। और नीचे देखिए ये कुछ बोरे पड़े हुए हैं, जिन बोरों की तस्वीरें अभी Zee Uttar Pradesh Uttarakhand exclusive दिखा रहा है, ये वही बोरे बताए जा रहे हैं और इन पर आप खाद्य रसद विभाग की मोहर भी लगी देख सकती हैं।
हम्म। हम्म।
देखिए किस प्रकार से kannauj में piyush jain के घर में जो नीचे तहखाना था उसमें बोरे थे और बोरे में रकम थी, रकम से जुड़े संबंधित ये बोरे भी हैं जो अभी गैलरी में घर के दोनों घर के बीच में जो गली है उसमें पड़े हुए हैं।
प्रभम, अभी कार्रवाई वहां पर चल रही है क्या?
बिल्कुल बता दें कि dggi की जो टीम है वो यहाँ पर लगातार तीन दिन से कार्रवाई कर रही है और उनके शीर्ष अधिकारी भी आज सुबह ही यहाँ पर पहुंचे हैं, वह भी टीम के साथ में कार्रवाई कर रहे हैं। और एक और अपडेट अपने दर्शकों को देना चाहेंगे, dggi की जो टीम है वह दीवारों को भी छानबीन कर रही है, हथौड़े मंगाए गए हैं, दीवारों को ठोक कर देखा जा रहा है कि कहीं ना कहीं हथौड़ों की मदद से दीवारों को चेक किया जा रहा है कि हथौड़े।
हम्म। और ये लाजमी भी है प्रभम, क्योंकि ये किसी ने उम्मीद नहीं की थी कि यहां पर इतनी बड़ी मात्रा में कैश मिल सकता है, सोना चांदी यहां पर मिल सकता है। क्या लग रहा है अभी ये कार्रवाई कब तक जारी रह सकती है और क्या ऐसा लग रहा है कि कुछ और ठिकानों पर भी कार्रवाई हो सकती है?
देखिए लगातार बता दें आपको, जब से dggi की टीम यहाँ पर पहुंची हुई है, हम लोग उनसे जो संबंधित अधिकारी हैं, कर्मचारी हैं, उनके उनसे लगातार संपर्क करने का प्रयास करते हैं। जब वो बाहर निकलते हैं उनसे पूछताछ की जाती है, उनसे पूछा जाता है कि सर कब तक आप लोग कार्रवाई करेंगे, कुछ अपडेट दे दीजिए, लेकिन वह कोई भी जवाब नहीं देते हैं।
हम्म।
वो उनका कहना है कि इसकी प्रेस रिलीज जारी की जाएगी जिससे आप सभी को जो सही जानकारी है वो मिल सकेगी। लेकिन आपको बता दें कि यह जो घर देख रहे हैं यह piyush jain का दूसरा घर है और इसमें भी dggi की टीम को कल काफी बड़ी मात्रा में जो दस्तावेज हैं, अहम दस्तावेज, संपत्ति के दस्तावेज वो बरामद हुए थे और ये उसका पुश्तैनी घर है। ये पुश्तैनी घर है, इसमें तहखाना मिला है और इसी तहखाने में छानबीन चल रही है और दीवारों को भी चेक किया जा रहा है।
हम्म।
जी।
ठीक है, आप अभी वहीं पर मौजूद हैं, आगे आपके जरिए हर तस्वीर दर्शकों को दिखाएंगे। अभी के लिए आपका बहुत शुक्रिया ये तस्वीरें दिखाने के लिए, तमाम जानकारी साझा करने के लिए। तो एक्सक्लूसिव तस्वीरें इस वक्त हम आपको लगातार दिखा रहे हैं। ये तस्वीरें जो आप देख रहे हैं इत्र कारोबारी के काले साम्राज्य के पाताल लोक की ये तस्वीरें इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं, जहां पर dggi की टीम अभी भी कार्रवाई कर रही है। आगे बढ़ते हैं, प्रदेश को डीआरडीओ लैब और ब्रह्मोस यूनिट के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने आज सौगात दी है। बता दें कि लखनऊ में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इसकी आधारशिला रखी। इस दौरान उनके साथ सीएम योगी मौजूद रहे। राजनाथ सिंह ने सीएम योगी की जमकर तारीफ की, तो वहीं सीएम योगी ने कहा।